हे गाइस एंड आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ऐसे पांच शोज के बारे में जो कि आपको कहीं ना कहीं Game Of Thrones या फिर Vikings की याद दिलाएंगे। एंड पहले ही इन्फॉर्म कर दूं कि ये शोज काफी पुराने हैं, मींस Game Of Thrones के टाइम के हैं। सभी हिस्टोरिकल ड्रामाज हैं, बैटल्स भी हैं इसके अंदर, बट हाँ लगभग सभी शोज 18 प्लस हैं, तो फैमिली के साथ देख पाओगे ऐसी ख्वाहिश मत ही रखना, खासकर लास्ट के दो वाले। And for this watch video till the end. So the first one is Britannia. अब देखो ये एक historical adventure fantasy fiction drama है। इस शो की कहानी सेट है 43 एडी में, यानी कि Vikings से भी पहले, जब रोमन्स अटैक कर देते हैं ब्रिटेन पर। एंड उस टाइम उनका लीडर होता है जनरल ऑलस प्लेटियस, और वो वो काम कर दिखाता है जो कि 90 साल पहले जूलियस सीजर नहीं कर पाया था। बाकी शो के अंदर आपको केल्टिक गॉड लोका यानी कि लोकी के बारे में भी देखने को मिलता है। बाकी शो काफी अच्छा है, तीन सीजन अभी तक आ चुके हैं जिसमें कि है कुल 27 एपिसोड्स। एंड हाँ, रेटिंग है टीवीएमए यानी कि फुल्ली 18 प्लस। नंबर टू पर है कैमलॉट, जो कि एक हिस्टोरिकल ड्रामा सीरीज है एंड कहानी मेनली फॉलो करती है इंग्लैंड की हिस्ट्री के मोस्ट फेमस किंग आर्थर को। इस शो की कहानी सेट है लेट फिफ्थ सेंचुरी में, जब ब्रिटेन रोमन रूल से फ्री हो चुका है। बट किंग उथर की अचानक से डेथ के बाद जादूगर मर्लिन को ऐसे विजन्स आते हैं कि ब्रिटेन तबाह हो रहा है एंड उसे ब्रिटेन का डार्क फ्यूचर दिखता है। एंड उसके बाद यंग आर्थर बनते हैं new king of Britain. But कहानी में ट्विस्ट यह है कि उनकी एक बहन भी है जिसका नाम है मॉर्गन एंड वो उनकी हाफ सिस्टर है, तो इसीलिए वो उस गद्दी को पाना चाहती है और उसके लिए वो क्या क्या कर सकती है वही आपको इस शो के अंदर देखने को मिलेगा। Vikings सीरीज की तरह आपको इस शो के अंदर भी बैटल देखने को मिलेंगी, जो कि इसका एक पॉजिटिव पॉइंट है। पर दुख की बात यह है कि शो का सिर्फ पार्ट वन ही अवेलेबल है जिसमें है कुल टेन एपिसोड्स। और अगर आप माइकल हर्स्ट की Vikings सीरीज के फैन हो तो ये शो आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए, because this show is also created by Michael Hirst. Number three पर है the pillars of the earth, जो कि एक हिस्टोरिकल फिक्शन सीरीज है, बेस्ड है सेम नाम की नॉवल पर। कहानी फोकस करती है एक चर्च की मेकिंग के ऊपर जो कि बन रहा है किंग्स ब्रिज नाम के एक टाउन में। अब उस चर्च के बनने में क्या क्या रुकावटें आती हैं और वहां के लोग उससे कैसे निपटते हैं, तो यही आपको इस शो के अंदर देखने को मिलेगा। कहानी काफी सिंपल लग रही है बट यकीन मानो उतनी है नहीं। शो काफी अच्छा है एंड इसे ऑडियंस से काफी अच्छे रिव्यूज भी मिले थे, बट दो दिक्कतें हैं। पहला ये कि ये एक मिनी सीरीज है, यानी कि सिर्फ इसका पार्ट वन ही अवेलेबल है, कहानी उसी में खत्म है। और दूसरा ये कि ये शो आज से 12 साल पहले आया था, यानी कि 2010 में, तो इसीलिए बहुत तगड़े वीएफएक्स एक्सपेक्ट मत करना। बाकी जिन्हें कहानी से मतलब है तो उनके लिए तो ये शो मस्ट वॉच है। नंबर टू पर है एक ऐसा शो जिसने कि मुझे एंड में रुला कर छोड़ा, और वो है स्पार्टकस। I think stars का सबसे अच्छा शो अभी तक का। इस शो की कहानी फोकस करती है एक वॉरियर के ऊपर जिसे फोर्स किया जाता है एक ग्लैडिएटर बनने के लिए एंड वहां पर इसे नाम मिलता है स्पार्टकस। अब ये बंदा पावरफुल रोमन्स की गुलामी से कैसे आजाद होता है तो वही आपको शो के अंदर देखने को मिलेगा। एंड ये शो मार काट से तो भरा है ही एंड साथ में न्यूड सीन से भी, जो कि इसमें भर भर के हैं।
एक लाइन में ये शो Game Of Thrones से भी कहीं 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 ज्यादा न्यूड है, बट स्टिल ये शो काफी ज्यादा अच्छा है। And fans please hashtag Spartacus comment करना मत भूलना। नंबर वन पर है दी व्हाइट क्वीन, जो कि अगेन स्टार्स का एक बेस्ट शो है। कहानी फॉलो करती है एडवर्ड द फोर्थ को, जो कि इंग्लैंड का किंग है, with the help of Lord Warwick, and ये एक किंग मेकर है। पर जब एडवर्ड को प्यार होता है इस शो की मेन लीड एलिजाबेथ वुडवाइल से, तो वॉरविक प्लान करता है थ्रोन को कंट्रोल करने का एंड यहीं से चीजें बिगड़ना शुरू होती हैं। बाकी शो काफी अच्छा है एंड ऑडियंस की तरफ से भी पॉजिटिव रिव्यूज मिले हैं, बट इस शो का सिर्फ पार्ट वन ही अवेलेबल है, जिसमें कि है कुल टेन एपिसोड्स। दो शोज और है like Marco Polo and World Without End, जिन्हें भी आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, जिसमें से मार्को पोलो आपको देखने को मिल जाएगा नेटफ्लिक्स पर और बाकी या वहां, क्योंकि इनमें से मोस्ट ऑफ द शोज ऐसे हैं जो कि ऐसे प्लेटफॉर्म से बिलोंग करते हैं जो कि करंट टाइम पर इंडिया में अवेलेबल नहीं है, तो इसीलिए जहां से मर्जी वहां से देख सकते हो। और बाकी आपने इनमें से कौन कौन से शोज को पहले से ही देखा है तो नीचे कमेंट करना मत भूलना। तो बस फिर आज के लिए इतना ही, और अगर गलती से भी वीडियो अच्छा लग गया हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, जो कि आप में से कुछ लोग तो करते हैं और कुछ नहीं करते। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।